जिनके पास कोई मुद्दा नहीं होता है वो तरह तरह से भ्रांतियाँ फैला करके आम जनमानस को गुमराह करने का प्रयास करते हैं।
लेकिन हम जब पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पर निकले थे, हाथरस पहुंचे, अलीगढ़ पहुंचे, तो वहां व्यापारी वर्ग से जब बात की तो व्यापारी वर्ग यही कह रहा है कि ढाई सौ पेट्रोल हो जाएगा तब भी मोदी जी को वोट देंगे। और
सत्रह में हम लोगों ने नारा दिया था अब की बार तीन सौ पार, और इस बार का नारा है दो हज़ार बाईस में साढ़े तीन सौ पार।
वो इस बार ब्राह्मणों बड़ा फोकस कर रही है, परशुराम के लगाकर प्रबुद्ध महासभा samajwadi party बना रही है, सतीश चंद्र मिश्रा जो है बसपा के कमान संभाले हुए हैं कि नहीं हम तो ब्राह्मणों को एक करेंगे, ब्राह्मण एक आएगा। तो क्या लगता है ब्राह्मण अब की BJP से नाराज है?
चूँकि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, जो आ, हमारी सरकार की जो जन जनहितकारी लोक कल्याणकारी योजनाएं जो है धरातल पर उतर रही हैं, वो जो है रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, तो आज वो सपना साकार होता दिख रहा
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार, the sach आप देख रहे हैं। आज हमारे साथ एक ख़ास शख्सियत मौजूद है, भारतीय जनता पार्टी के इस वक्त के ज़िला पंचायत अध्यक्ष भी हैं और पूर्व एमपी भी रह चुके हैं और एक ब्राह्मण चेहरा है भारतीय जनता पार्टी का। तो उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ दद्दन मिश्रा इस वक्त हैं जो कि shravasti से जिला पंचायत अध्यक्ष निर्विरोध चुने गए हैं। पहले तो दद्दन जी आपको बहुत बहुत बधाई।
है। धन्यवाद, नमस्कार।
तो दद्दन जी, क्योंकि इस बार देखा जा रहा है उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव है, तरह तरह की भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं, तो क्या लगता है BJP अब की बार कितने दम में है?
जिनके पास कोई मुद्दा नहीं होता है वो तरह तरह से भ्रांतियां फैला करके आम जनमानस को गुमराह करने का प्रयास करते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता समझ रही है। और आज जिस तरह से जो है हम हमारे कर्मयोगी मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ जी की सरकार चल रही है, प्रदेश में एक भयमुक्त वातावरण बना है और अपराधियों को उनके सही ठिकाने पर पहुंचाने का काम हमारी सरकार के द्वारा किया जा रहा है। तमाम जनहितकारी लोक कल्याणकारी योजनाएं धरातल पर उतारने का काम हमारी सरकार के द्वारा किया जा रहा है। और अभी विगत में हुए जो पंचायत पंचायत चुनाव में जो है पचहत्तर में सड़सठ अध्यक्ष जिला पंचायत पार्टी के निर्वाचित हुए हैं और आठ सौ में से साढ़े सात सौ साढ़े छः सौ ब्लॉक प्रमुख भारतीय जनता पार्टी के निर्वाचित हुए हैं। तो निश्चित रूप से एक माहौल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है।
तो अब सेमीफाइनल आपने जीत लिया, सेमीफाइनल जीत लिया आपने,
और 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 दो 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 हज़ार बाईस में हम लोग दो हज़ार सत्रह के रिकॉर्ड को तोड़ने जा रहे हैं। दो हज़ार सत्रह में हम लोगों ने नारा दिया था अब की बार तीन सौ पार, और इस बार का नारा है दो हज़ार बाईस में साढ़े तीन सौ पार, साढ़े तीन।
साढ़े तीन सौ पार। एक चीज़ हमने देखी कि ये कहा जा रहा था, विपक्ष लगातार ये सवाल भी उठा रहा है कि व्यापारी वर्ग जीएसटी से बड़ा नाराज़ है, नोटबंदी से बड़ा नाराज़ हो गया था, वो शायद उसका गुस्सा जो है दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में दिखेगा। लेकिन हम जब पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पर निकले थे, हाथरस पहुंचे, अलीगढ़ पहुंचे, तो वहाँ व्यापारी वर्ग से जब बात की तो व्यापारी वर्ग यही कह रहा है कि ढाई सौ पेट्रोल हो जाएगा तब भी मोदी जी को वोट देंगे और योगी जी को।
जी हाँ, जी हाँ, निश्चित रूप से एक भरोसा है, एक विश्वास है।
क्या जादू है ये?
अभी नोटबंदी की चर्चा आपने करी, हमको ध्यान है कि उस समय जब बैंकों के सामने लंबी लंबी लाइनें लग, लगी हुई थी जो है, तो हमारे मीडिया के बंधु जो है बुजुर्गों के मुंह में इसी तरह से माइक लगा करके पूछते थे कि दादा मोदी जी ने तो बड़ा गलत किया जो है, आपको बड़ी परेशानी हो रही होगी, बड़ी तकलीफ़ हो रही होगी। तो उनका यही जवाब होता था कि बेटा थोड़ी तकलीफ़ तो ज़रूर हो रही है, लेकिन ये मोदी जी का फैसला इसलिए देश के हित में होगा। तो आज देश के हित में, देश के सम्मान में पूरा देश मोदी जी के साथ खड़ा हुआ है। तो एक भरोसा देशवासियों को कायम हुआ है कि मोदी जी और योगी जी जो भी फैसला लेंगे देश और प्रदेश के हित में लेंगे, क्योंकि उनका अपना कोई स्वार्थ नहीं, अपना कोई घर परिवार नहीं है। जिस तरह से हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का अपना कोई घर परिवार नहीं है, सवा सौ करोड़ देशवासियों को अपना परिवार मान करके चौबीस घंटे में अठारह घंटे मेहनत करते हैं, काम करते हैं। उसी तरह से हमारे कर्मयोगी मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ जी, उनका भी अपना कोई घर परिवार नहीं है। पच्चीस करोड़ प्रदेशवासियों को अपना परिवार मान करके चौबीस घंटे में अठारह घंटे मेहनत करते हैं इस प्रदेश की भलाई के लिए, प्रदेश की बेहतरी के लिए, और इस प्रदेश को बीमारू राज्य से निकाल करके विकसित राज्य की श्रेणी में पहुंचाने में काफ़ी कुछ हद तक सफल हुए हैं। तो निश्चित रूप से हम सब लोग आश्वस्त हैं कि 2022 में पुनः प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
चलिए, एक अहम सवाल मिश्रा जी आपसे करेंगे, क्योंकि आप ब्राह्मण चेहरा है भारतीय जनता पार्टी का और जिला परिषद अध्यक्ष की जिम्मेदारी भी इस बार आपके ऊपर है, तो ये सवाल काफ़ी अहम हो जाता है क्योंकि जो विपक्ष की पार्टियां हैं वो इस बार ब्राह्मणों बड़ा फोकस कर रही हैं। परशुराम के लगाकर प्रबुद्ध महासभा samajwadi party बना रही है, सतीश चंद्र मिश्रा जो है बसपा के कमान संभाले हुए हैं कि नहीं हम तो ब्राह्मणों को एक करेंगे, ब्राह्मण एक आएगा। तो क्या लगता है ब्राह्मण अब की BJP से नाराज़ है?
सवाल ही नहीं है। ब्राह्मण का सम्मान अगर भारतीय जनता पार्टी में तो नहीं है, नहीं होगा तो कहाँ होगा। और ब्राह्मण इस बात को समझ रहा है, सपा बसपा के झांसे में इस बार आने वाला नहीं है। ब्राह्मण वो भूला नहीं कि samajwadi party के एक उत्तर प्रदेश में एक विधायक ने खुले खुलेआम कहा था कि हमारे नेतृत्व का स्पष्ट निर्देश है कि ब्राह्मणों का कोई काम नहीं करना है। इसी तरह से बसपा के एक बार जो है काठ की हांडी बार बार नहीं चलती है। अब दोबारा जो है बसपा के झांसे में भी ब्राह्मण नहीं आने वाला है। ब्राह्मण पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा है और ब्राह्मण भारतीय जनता पार्टी जो है किसी जाति धर्म की पार्टी नहीं, सब समाज की पार्टी है और सब समाज को लेकर के इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ पुनः उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने जा रही है।
चलिए ठीक है, सरकार बढ़ने की बात हो रही है, लेकिन आखिरी सवाल मैं ये लेना चाहूँगा कि आप ब्राह्मण चेहरा हैं और आपने सेमीफाइनल में जीत दर्ज कर ली है। मैं मानूंगा कि ये 2022 का सेमीफाइनल पंचायत चुनाव था, तो और अब क्या जिम्मेदारी आपकी रहेगी, क्या आप कैसे आप ब्राह्मणों को एकजुट करेंगे?
जी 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 निश्चित रूप से।
क्योंकि मैं इसलिए बार बार ये सवाल कर रहा हूँ कि विपक्ष लगातार इस मुद्दे को लेकर कि ब्राह्मण BJP से नाराज इसको उठा रहा है।
जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि जो है चूँकि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, जो हमारी सरकार की जन जनहितकारी लोक कल्याणकारी योजनाएं जो है धरातल पर उतर रही हैं वो तो अपनी जगह हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात चाहे हमारी देश की सरकार हो, यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के कुशल मार्गदर्शन में, चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार कर्मयोगी मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ जी के मार्गदर्शन में चल रही है। सबसे बड़ी बात कि जीरो टॉलरेंस पर हमारी सरकारें काम कर रही हैं। भ्रष्टाचार का एक भी उदाहरण सामने नहीं आया है, किसी को उंगली उठाने का मौका नहीं मिल रहा है। ऐसी स्थिति में विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। तमाम विपक्ष के लोग हताश हैं, निराश हैं और हताशा और निराशा में ओछे हथकंडे अपना रहे हैं। इस आम जनमानस को भ्रमित और गुमराह करने का प्रयत्न कर रहे हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश की महान जनता इनके बहकावे में आने वाली नहीं है। और आज जिस तरह से पूरे विश्व में भारत का मान और सम्मान बढ़ा है, पूरी दुनिया में भारत का मस्तक ऊंचा हुआ है। अभी जो है ये मामूली बात नहीं है कि जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता करते हुए जो भी पंच सिद्धांत जो हमारे मोदी जी ने दिए हैं, आने वाले जो है इतिहास के पन्नों में दर्ज होगा जो है विश्व का जन्म। आज बहुत सारी उपलब्धियां हमारे खाते में दर्ज हैं जो है, जिसको जो है मतलब हम, हमारे पर चाहे हम यो, योग को ले लें आज।
राम, राम मंदिर भी रहेगा क्या?
अरे अरे जो करो, करो, करोड़ों अरबों लोगों की जो भावनाएं हैं, विगत 500 वर्षों से जिसके हमारे लिए हमारे महापुरुषों ने संघर्ष किया था, बलिदान दिया था, आज जो सपना साकार होता दिख रहा है, हम सब लोगों के लिए बहुत ही गर्व और गौरव की बात है। राम मंदिर का तो निर्माण शुरू हो गया है और बन करके रहेगा। और ये भारतीय जनता पार्टी की मतलब जो जो कहती है करके दिखाती है कि हमने कहा था कि जो है हम रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तो आज जो सपना साकार होता दिख रहा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
तो साफ तौर पर दद्दन मिश्रा थे जो कि इस बार इनके बड़ी जिम्मेदारी भी मिली है, जिला पंचायत अध्यक्ष है और साथ ही साथ अब इनके ऊपर, क्योंकि सेमीफाइनल तो इन्होंने पास कर लिया, अब आगे जो मैच है, जो सबसे बड़ा मैच है 2022 का उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव, क्योंकि यहीं से रास्ता लोकसभा का तय होता है। जो पार्टी अच्छा प्रदर्शन उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में करती है वही पार्टी लोकसभा में अच्छा प्रदर्शन करती है। तो अब देखने वाली बात होगी आगे क्या होगा, लेकिन फिलहाल दद्दन मिश्रा कहना है कि BJP से ब्राह्मण बिल्कुल नाराज नहीं है और BJP में इस बार भी ब्राह्मण वोट करेंगे और BJP सरकार बनाएगी। देखते रहिए the sach.